हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बाल विकास एवं शिक्षण शास्त्र में एक बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर के बारे में अध्ययन करने जा रहे हैं, जिसका हर teaching exam C TET TET K V S super TET सभी में इससे कोई ना कोई एक क्वेश्चन या एक से अधिक क्वेश्चन अवश्य रूप से आते हैं। हम शुरुआत करते हैं वृद्धि एवं विकास। वृद्धि वृद्धि विकास का एक हिस्सा है। वृद्धि मात्रात्मक होती है। शरीर में होने वाले मात्रात्मक परिवर्तन को वृद्धि कहते हैं, जिन्हें मापा जा सकता है, वो वृद्धि कहलाती है। जैसे आप किसी व्यक्ति की आकार या लंबाई या ऊंचाई आदि चीज़ों को नाप सकते हैं, यही वृद्धि कहलाती है। विकास, डेवलपमेंट। विकास का तात्पर्य व्यवस्थित परिवर्तनों से है, जो एक व्यक्ति को अपने पूरे जीवन काल में निर्भरता से आत्मनिर्भरता की ओर ले जाता है। जैसे कि छोटा बच्चा होता है, किसी काम करने के लिए पहले वो दूसरे के लिए, दूसरे के ऊपर आश्रित या निर्भर होता है। जैसे जैसे उसका विकास होता जाता है, वह खुद ही आत्मनिर्भर आत्मनिर्भर होता जाता है। विकास वही है। विकास बालक में मुख्यतः तीन प्रकार से होता है, मात्रात्मक, गुणात्मक, रचनात्मक। विकास के बारे में अगर हम कुछ देखते हैं तो विकास प्रतिवर्ती नहीं होता, अर्थात जो विकास हो जाता है उसे हम उल्टा नहीं, अपोजिट नहीं आ सकते हैं। विकास बीमारी या थकान से होने वाले परिवर्तन को विकास में हम शामिल नहीं करते। यदि हम विकास बीमारी के कारण, जैसे कोई इंसान बीमार हो जाता है और वो दुबला या पतला हो जाता है या चोट लगने पर उसका कोई शरीर में अंग में परिवर्तन होता है, तो वह विकास में नहीं गिना जाता है। विकास एक सतत चलने वाली प्रक्रिया है जिसमें विकास और सीखना शामिल है। जब कोई चीज़ हम सीखते हैं, जब कोई चीज़ पूर्णतः हम सीख जाते हैं, तो वह विकास के ही अंतर्गत आता है। विकास की अवधारणा। विकास जीवन पर्यंत चलने वाली एक प्रक्रिया है जो गर्भधारण से मृत्यु तक चलती रहती है। अरस्तु के अनुसार विकास आंतरिक एवं बाह्य कारणों से व्यक्ति में परिवर्तन है। विकास ऐसा परिवर्तन है जब किसी व्यक्ति में कोई परिवर्तन होता है, जैसे छोटे बच्चे से बड़े में आ जाना, जो परिवर्तन देखने को मिलता है वो सब विकास के अंतर्गत है। विकास मुख्यतः चार प्रकार से होता है बालक में। नंबर एक, शारीरिक पक्ष या उसको गत्यात्मक विकास भी कहा जाता है या शारीरिक विकास कहा जाता है। नंबर दो, संज्ञानात्मक विकास। नंबर तीन, सांवेगिक विकास। नंबर चार, सामाजिक विकास। सामाजिक विकास। शारीरिक विकास के अंतर्गत ऐसा आता है जैसे छोटे बच्चे की हाइट, वेट, इसमें जो परिवर्तन आता है वह शारीरिक विकास होता है। संज्ञानात्मक समझ में विकास आता है। जब छोटा बच्चा होता है इतने समझदारी नहीं आती, जैसे जैसे उसकी उम्र बढ़ती जाती है उसके समझ में विकास आता जाता है। संवेगिक विकास, संवेग का विकास यानी इमोशनल विकास, जैसे कि छोटे बच्चे छोटी छोटी बातों में रो देते हैं, जैसे जैसे उनका सामाजिक विकास होता है, उनको बड़ी बड़ी बातों से भी फ़र्क नहीं पड़ता। ऐसे ही सामाजिक विकास। सामाजिक विकास समाज में रहने के लिए जब हम छोटे बच्चे थे, किसे नमस्ते करना है, किससे कैसे बातें करना है, ये हमारे पास ज्ञान नहीं था। जैसे जैसे हम बड़े होते गए, यह हमें सामाजिक विकास ज्ञात होता गया। रॉस के अनुसार बालक के विकास की निम्नलिखित चार अवस्थाएँ हैं। नंबर एक, शैशवावस्था, जो एक वर्ष से पाँच वर्ष तक होती है। नंबर दो, बाल्यावस्था, जो पाँच वर्ष से बारह वर्ष तक होती है। नंबर तीन, किशोरावस्था, जो बारह से अट्ठारह वर्ष होती है। नंबर चार, प्रौढ़ावस्था, जो अट्ठारह से सभी ऊपर के बालक प्रौढ़ावस्था में आते हैं। बाल मनोविज्ञान और शिक्षण शास्त्र में हम अट्ठारह साल तक या किशोरावस्था तक के ही बच्चों का अध्ययन करते हैं। अब हम देखेंगे वृद्धि एवं विकास को प्रभावित करने वाले कारक। इसमें कई प्रकार के अनेक कारण हो सकते हैं। विकास में या वृद्धि में जो परिवर्तन होते हैं, उसमें कई प्रकार के अवरोध या उनके लिए प्रोत्साहन का काम करते हैं। वंशानुक्रम, जैसे वंशानुक्रम किसी बच्चे का वंशानुक्रम उसके विकास पे बहुत ज़्यादा ही प्रभाव डालता है। जैसे कि कोई डॉक्टर का बच्चा डॉक्टर या कोई चोर का बच्चा चोर, ये कहीं ना कहीं वंशानुक्रम या आप ले सकते हैं किसी पहलवान के बच्चे की मसल्स अपने आप मजबूत होती हैं। जैसे बालक का विकास वंशानुक्रम में में उपलब्ध गुण एवं क्षमताओं पर निर्भर करता है। गर्भधारण से ही बालक के विकास एवं बुद्धि की सीमाएँ सुनिश्चित हो जाती हैं। पैतृक गुण पीढ़ी दर पीढ़ी स्थानांतरित होते रहते हैं। नंबर दो, वातावरण एनवायरनमेंट वातावरण का भी बच्चे के विकास पे या बालक के विकास पे बहुत ही ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। वातावरण के प्रभाव से व्यक्ति में अनेक प्रकार की विशेषताओं का विकास होता है। बालक के जीवन दर्शन एवं शैली का स्वरूप स्कूल, परिवार, पड़ोस तथा समाज के प्रभाव के परिणाम स्वरूप ही स्पष्ट हो स्पष्ट हो जाता है। जैसे कि बालक को जैसा हम परिवार परिवेश देते हैं, जैसा हमारा परिवार हो परिवार होता है, आस पड़ोस से बालक के ऊपर काफ़ी प्रभाव पड़ता है। नंबर तीन, बुद्धि। बुद्धि का भी बालक के विकास पर काफ़ी प्रभाव पड़ता है। मनोवैज्ञानिकों के अध्ययन के आधार पर निश्चित किया गया है कि कुशाग्र बुद्धि वाले बालकों का शारीरिक और मानसिक विकास मंद बुद्धि वाले बालकों की अपेक्षा अधिक तीव्र होता है। अर्थात जो तीव्र बुद्धि वाले बच्चे होते हैं, वह कम बुद्धि वाले बच्चों की अपेक्षा जल्दी तैयार हो जाते हैं। मतलब शारीरिक रूप और मानसिक रूप से बहुत जल्दी ही तीव्र गति से उनका विकास होता है। कुशाग्र बुद्धि वाले बालक जल्दी चलने एवं बोलने लगते हैं। प्रतिभाशाली बालक ग्यारह माह की आयु में बोलने लगता है। सामान्य बुद्धि वाले बालक सोलह माह की अवस्था आयु में बोलने लगता है। वहीं पे मंद बुद्धि बालक जो है चौबीस माह यानी दो साल में बोलना सीखता है।
बालक के विकास के क्रम में लिंग भी बहुत आधारित है। लिंग के आधार पर विकास में काफ़ी प्रभाव पड़ता है। बालकों के शारीरिक एवं मानसिक विकास में लिंग भेद का भी काफ़ी प्रभाव पड़ता है। जन्म के समय बालकों का आकार बड़ा होता है, किंतु बाद में बालिकाओं में शारीरिक विकास की गति तीव्र होती है। अर्थात हम ये देखते हैं कि जैसे बालक छोटा बच्चा या लड़का या लड़की पैदा होता है, जैसे लड़का पैदा होता है तो उसकी शारीरिक विकास बचपन में जैसे पैदा होता है तो उसका विकास तेज होता है, पर जैसे जैसे बड़ा होता जाता है तो बालिकाओं की शारीरिक विकास जल्दी तैयार हो जाती हैं, यानी जल्दी से वो बड़ी दिखने लगती हैं। यह शारीरिक विकास में लिंग का अंतर समझ में आता है। वायु एवं प्रकाश। वायु एवं प्रकाश शरीर को स्वस्थ रखने के लिए स्वच्छ वायु की आवश्यकता होती है। शरीर के विकास के लिए सूर्य का प्रकाश भी बहुत आवश्यकता है, जिससे सूर्य के प्रकाश से शरीर को विटामिन डी प्राप्त होती है, जो विकास के लिए आवश्यक है। अधिगम। अधिगम एक क्वेश्चन इससे अवश्य किसी न किसी शिक्षण शिक्षण के एग्ज़ाम में रखा रहता है या टीचिंग संबंधित जितने भी एग्ज़ाम होते हैं, अधिगम से एक क्वेश्चन रहता है। गेट्स के अनुसार अनुभव द्वारा व्यवहार में रूपांतर लाना ही अधिगम है। अधिगम जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है, जिसके द्वारा हम कुछ ज्ञान अर्जित करते हैं या जिसके द्वारा हमारे व्यवहार में परिवर्तन होता है।